मासां गा कुरूंदा गिर नंदा या कुरे हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपके अपनी चैनल मुवी एक्स्प्रेंड में आज हम बात करेंगे मुवी एस दे गॉड्स विल जिसे हमारी एक सस्क्राइबर राजुशी दे ने सजिस्ट किया है थैंक यू फर सथिस्टिंग में सच अन एपक मुवी एस दे गॉड्स विल एक सूपर नैच्रल हॉरर मुवी है जो की रिलीज हुई थी 2014 में एंड आम डेए पे इसे रेटिंग्स मिली है 6.5 आट अफ 10 सुरुक करने से पहले मेरे एक छोटी से रिक्वेस्ट कि आप चैनल को जरू सस्क्राइब करें इट्स न्यूज चैनल और आपका एक एक सस्क्राइब ही हमें आगे बढ़ा सकता है वोई तीन करेक्टर पर फोकस्ट हैं जिनका नाम है शुन, इचिका और अमाया शुन अपने जिन्दगी से बहुत ही बोर्ड रहता है क्योंकि इसकी लाइफ में कुछ भी खास नहीं हो रहा होता लेकिन एक दिन जब वो स्कूल जाता है वो एक ऐसी डेटली गेम में फस जाता है जहां से अगर उसे जिन्दा निकलना था तो उसे गेम को जीतना ही पड़ेगा मुवी स्टार्ट होती है जहां पर हम क्लास रूम में शुन को उसके क्लासमेट्स के साथ एक डारोमा डॉल के साथ ट्रैप देखते हैं डारोमा डॉल स्टेंजली जिन्दा था और इन सब को अपने साथ डारोमा गेम कलने पर मजबूर कर देता है इस गेम में डारोमा डॉल सब को अपना पीट दिखाते हुए गाना गाता है और अचानक से पीछे पलड़ जाता है पीछे मुरने पर सब को भी नहीं लेडो ले श्टेचू बनना रहता है अगर कोई जरा सब हिला तो डॉल उसे मार देगा सब बहुत घबरावे वेते और इसी लेडर से वो लोग गेम नहीं खेल पाते तो डारोमा डॉल जो भी हिलता उसको वो मार डालता इसे बचने का बस एक ही रास्ता था कि डॉल के पीछे एक बटन है जिसे इन लोगों को वक्त खतम होने से पहले प्रेस करना पड़ेगा क्लाश में सुन और एक लड़के के अलावा बागे सब की मौत हो चुकी थी ये दोनों मिलकर बटन को प्रेस कर देते हैं और गेम को जीत लेते हैं लेकिन सर्प्राइजिंगली अब उस दूसरी लड़के का सर एक्स्प्लोड हो जाता है और उसकी भी मौत हो जाती है यानि की गेम का बस एक ही इंसान जीत सकता है जो बटन को खुद प्रेस करेगा डारमा गेम खतम हो जाती है और डारमा डोल शुन से कहती है कि बिली आएगी और सब को खा जाएगी शुन को ये समझ नहीं आता फिर क्लास के डोर्स खुल जाती है और शुन बाहर अपने बच्पन की दोस्त इचिका को देखता है इचिका अलग क्लास के स्टूरेंट थी और उसकी क्लास में भी सेम ऐसे चल रहा होता है जिसमें अब उबस अकेली जिन्दा थी अब शुन और इचिका स्कुल से बाहर निकलने की कोशिश करता है लेकिन सारे रस्ते बन थे इसलिए उसकुल के जिम में जाते हैं अब दूसरी गेम भी शुरू हो चुकी थी जिसका नाम है माने की कोकेशी जिम के फ्लोर में से एक बड़ी सी बिल्ली बाहर आती है और इस सबको एक एक करके खाने लगती है शुन नोटिस करता है कि बिल्ली उन्हीं को मार रही थी जो उन्हें ने चुहे की ड्रेस पहने हुई थी वो सबको जल्द से ड्रेस उतारने को कहता है बिल्ली अफशान्त हो जाती है लेकिन कुछ दिर बाद बिल्ली फिर से दुबारा इन पर हमला करने लगती है शुन और नीची का को एक बैल नीचे मिलती है जिने इनने बिल्ली के गले में लगी हुई रिंग के अंदर डालना था ऐसा करने पर ये लोग दूसरी गेम भी जीच जाएंगी इनमें इसे एक लड़का जो बासकेट बॉल में बहुत से स्किल्ड था वो बिल्ली को रिंग में फेकता है लेकिन बिल्ली बिल्ल को अपने हाथों से रोक लेती है शौन और इचिका मिलकर एक प्लान बनाते हैं जिसमें ये लोग बिल्ल को एक बास्केट बॉल में चिवा देते हैं शौन और इचिका अब दो बास्केट बॉल्ली के रिंग में वेखते हैं जिससे बिल्ली कन्फूज हो जाती है। शौन बिल को रिंग में आलमुस डाली देता है कि बेल रिंग से टकरा कर रिबॉंड हो जाती है। तब ही अमया आकर बेल को रिंग में डाल देता है। क्योंकि बस इची का शौन और अमया नहीं टास को पूरा क्या रहता है, बिल्ली उनका ही नाम लेती है as winners, दो-तिन स्टुइन्ट जो अभी भी बचे हुए थे, अमया उन्हें मार डालता है, अमया का मानना था कि बस ताकतवर लोग को ही जीने का हक है, उसे इन गेम में मज़ कर कोन रहा है, दुनिया भर में सो मिलिन से भी जादा बच्ची इन गेम्स के चक्कर में मर चुके थे, आर्मी से लेकर पुलिस हर कोई ने रोकने में लगा पड़ा था, लेकिन इसका कोई फाइदा नहीं हो रहा है, लोगों के बीच बात फैल चुकी थी, कि ये सब भगव कराने का, क्यूब के अंदर आमाया को होश आ जाती है, और ओ देखता है कि उसके रोम में इची का नहीं थी, रोम में दो अलग स्टुएंट्स हैं, जो स्टुएंट्स के कहते हैं कि तीसरी गेम जल्दी शुरू आने वाली है, रोम की डोर खोल जाती है, जहां पर हम चार उड़ते वे डॉल्स को अंदर आते देखते हैं, और यह सब लोग अपने साथ कोकेशी गेम खिलने को कहते हैं, इस गेम में बीच में बैटा हूँ आदमी को चार डॉल्स गाना गाते वे घूमेंगे, और गाना खतम होने पर उसे गेस करना पड़ेगा कि उसके पीछे कौ बाहर आती है, जब शॉन रूम से बाहर आता है, उसे वहाँ पर इची का मिल जाती है, बाकी कुछ लोग भी मिलते हैं, और इन सब के सामने एक एंटर्स थी, जिसके खोलने के लिए इन्हें साथ चावियों के जरुत थी, सब अपनी चावियां अंदर डालते हैं, और गेम इन्हें भी जूट का, तो इन्हें टाइम देगा, ताकि ये लोग उसक्स को ढूंड कर भालू को सौब दे, और फिर भालू उसे मार डालेगा, अब भालू के हर सवाल पर जब भी ये लोग जवाब देते, तो भालू इनसे कहता है कि तुम में से कोई एक जूटा है, जल् तुम ही जोटे हो, तुम कुद को सफेद भालू बताते हो, लेकिन अंदर से तुम काले हो, तुम एक इविल भालू हो, इसे के साथ भालू पिगल कर यहीं मर जाता है, और ये पांच गेम की फाइनल राउंड में पहुंच जाते हैं, आखरी गेम में मार्तियोंस का डॉल् बनेगा और बाकी चारikes उस से चुपेंगे, संसेट के पहले इन बाकी चारे को डीमन को हराना है, यान कि उन्हें को लात मारकर अपनी जगर से हटाना है, लेकिन जो भी कैन को लात मारेगा, ओ मारा जाएगा, यान कि बाकी तीनों को बचाने के लिए किसी एक को अपनी सैक तेरे को ना देख पाए गेम के रूल्स के मुताबिक आमया जब तक किसी का चाहरा ना देख ले उसे बंदी नहीं बना सकता शुन ने जो आर्मर पहना तो वो बहुत ही भारी रहता है इसलिए आमया शुन की फेस को इसली रिविल कर देता है लेकिन शुन आमया का हातों में लोहे की जंजीर बांद कर समंदर में चलांग लगा देता है आमया भी इससे बिल्डिंग के एच की और खीचे चला जाता है और खुद को बचाने के लिए शुन को उपर खीचने लगता है लेकिन शुन आर्मर से बाहर निकल जाता है और बिल्डिंग की दूसरी और से बचेंगे, यहाँ पर कोई नहीं मरेगा, यह सुनकर सब लोग खुश हो जाते हैं, डॉल्स उने खाने के लिए आइस क्रीम देते हैं, और लोग खुश हो कर आइस क्रीम्स खाने लगते हैं, तब इस्व नोटिस करता है कि उसके आइस क्रीम के स्टिक पर विनर लिखा था, जब वो इचिका के आइस क्रीम के स्टिक पर डेत लिखा था, यहाँ पर मार्तियोस के डॉल्स के अंदर से एक और इविल डॉल बाहर आती है, and जिसके भी आइस क्रीम की स्टिक पर डेत लिखा था, उन सब को लेजर से डिसिंटिग्रेट कर देती है मुवी के फाइनल सीन में हम शोन और अमया को क्यूब के ऊपर खड़े होते देख पाते हैं जिसे पूरी दुनिया अब गौड़ चिल्डरन का टाइटल दे चुकी थी अमया बहुत ही खुश था लेकिं शोन अपने आप से हार चुका था वो कहता है कि भगवान जैसा कुछ नहीं होता है और पीचे से डॉल्स उसे ठीक करते हुए कहती है कि भगवान होते हैं इस गेम के असली मकसद तुम्हें भगवान के पास लाना ही था और वहाँ पर गौड आता है यह वही बुड़ा रहता है जिसे हमने मुवी के बीच में देखा था और इसी के साथ मुवी एंड हो जाती है आगे की स्टोरी हमें As The Gods Will Do में कंटीनी होगी जिसका एक्स्प्लेंशन में तभी करूँगा अगर आप इस वीडियो को देर सारा प्यार देंगे अब एक्स्प्लेंशन की बात करें तो एंडिंग में हम जिस बुड़े आदमी को गौड कहकर जान पाते हैं दरसल इस गौड का नाम है कामिनो कोजी कामिनो मोरा कामिनो कोजी बहुत पहले एक इनसान हुआ करता था जिसे माना नाम के एक गौड ने जबर्दस्ती पावर देकर उसे भी गौड बना दिया था कामिनो कोजी अब इस दुनिया में इसे उप चुका था इसलिए वो गेम्स कंड़ करता है तो आपको एकस्पेंशन कैसी लगी मुझे कमेंटस में जरूर बताएं जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं सब नया सीख रहा हूँ तो प्लीज कोपरिट तब तक के लिए थैंक यू एंड बाई झाल